आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
जीत के जश्न में सराबोर भाजपा, एक विधायक इतने खुश की चाय वाले को ही चाय बनाकर पिलाई। चुनाव हारने के बाद कांग्रेस में शुरू हुआ आरोप प्रत्यारोप का दौर। हरीश रावत ने प्रीतम सिंह के आरोपों पर कही बात। विधानसभा चुनाव में मिली बड़ी हार, लेकिन Uttrakhand के दो जिले बने कांग्रेस की नई उम्मीद। Uttrakhand में फूल संक्रांति फूलदेई पर्व का उल्लास आज, देहरी पूजन के लिए घर घर पहुंची फुलारी। होली पर बुकिंग नहीं कराई तो अब नहीं मिलेगी पैर रखने की भी जगह, सत्रह तक ट्रेनें पैक। नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं Uttrakhand खबरों की। खबर हरिद्वार से है, धनेरी क्षेत्र के गांव धनोरा से है, जहां शहीद सुनीता सैनी के घर पर सैनी महापंचायत ने एक बैठक का आयोजन किया। इस दौरान महापंचायत के राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनू कुमार सैनी का कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। वहीं बैठक के दौरान महापंचायत के राष्ट्रीय प्रभारी जितिन सैनी बॉक्सर ने कहा कि हमारे भाई शहीद सुनीत कुमार सैनी, जो लगभग सात महीने पहले शहीद हो चुके हैं, लेकिन अभी तक शहीद के परिवार को ना तो नौकरी मिली है और ना ही मूर्ति स्थापित हुई है। उसी को लेकर ये बैठक की गई।
समाज में संदेश, ये जितने भी युवा साथी बैठे यही संदेश देना चाहेंगे कि आप सबसे पहले शिक्षा की ओर चले। शिक्षा की ओर से आप लोगों को रोजगार मिलता है, रोजगार से तीन परिवार मजबूत होते हैं, खुद का, माँ बाप का और आने वाले पीढ़ी पर जो आपका परिवार है उसका। तो ये युवा साथी से यही कहना चाहूंगा, अपने समाज को बढ़ाने के साथ दें, एक दूसरे को बढ़ावा दें और आपकी हक की लड़ाई सैनी महापंचायत संगठन लड़ेगा और आप आगे बढ़ने का काम करें, सपोर्ट देने का काम सैनी महापंचायत करेगा।
देखिए, सर्वप्रथम तो मैं Uttrakhand की देवभूमि का धन्यवाद करता हूँ कि जिस तरह से यहाँ सैनी समाज अपना निवास करता है और लगातार अपने समाज के हित के लिए सदैव खड़ा रहता है। और उसी मुहिम में बता दूँ आपको, जो हमारी सोनित परिवार के लिए मुहिम चल रही है शहीदों को लेकर, जितने भी सैनी समाज के हमारे सपूत शहीद हुए हैं देश के लिए, तो उन सब के लिए मान सम्मान की मांग चल रही है। उसी मांग को लेकर हमने सोनित के लिए धरना भी दिया था, जिसमें हमें कुछ प्रति कामयाबी मिली है और लगातार धरातल पर कार्य कर रहे हैं। और जितने भी सैनी समाज के मेरे शहीद हैं, सभी भाइयों के लिए ये मुहिम है और सबके लिए प्रयास है कि उन्हें एक सम्मान मिले। और सैनी समाज, Uttrakhand का देवभूमि का सैनी समाज, मैं आपसे वादा करता हूँ, सैनी महापंचायत संगठन के दिशा निर्देश के माध्यम से उन्हें सम्मान दिलाएगा और लगातार प्रयासरत रहेगा। और जो वर्तमान में सत्ता सरकार है।
एवरेस्ट फतेह करने वाली भारत की पहली और विश्व की पांचवी महिला पर्वतारोही Uttrakhand की बछेंद्री पाल आजादी के अमृत महोत्सव के तहत fit at fifty plus women trans Himalayan expedition mission शुरू कर रही हैं। पचास वर्ष से अधिक बारह महिलाओं के साथ चार सौ साठ किलोमीटर की पैदल यात्रा करेंगी। पड़ोसी देशों से गुजरने वाली इस यात्रा में दल का नेतृत्व बछेंद्री पाल कर रही हैं। भारत को बर्मा से जोड़ने वाला पंगसौ दर्रा से बारह मार्च को यात्रा शुरू हो गई। ये यात्रा असम से होते हुए अरुणाचल प्रदेश, कारगिल, नेपाल, म्यांमार तक पैदल चलेगी। दल में शामिल बारह महिलाओं के अलावा दो सदस्य सपोर्ट टीम के रूप में शामिल हैं। तकरीबन पांच महीने तक चलने वाली इस यात्रा को लेकर बछेंद्री काफी उत्साहित है। ज्वालापुर में विधायक रवि बहादुर ने मां गंगा का आशीर्वाद लिया और गंगा पूजन भी किया, जिसमें उन्होंने मां गंगा का आशीर्वाद लेते हुए कहा कि जनता ने मुझे अपना प्यार और आशीर्वाद दिया है और मैं जनता का हमेशा कंधे से कंधा मिलाकर अपना विधायक का पद पूरे दिलोजान से काम करूंगा। जब मीडिया बंधुओं से विधायक रवि बहादुर ने बात की तो उनका कहना था कि जो मुझे इतना जनता ने प्यार दिया है मैं उसका आभारी हूं।
जनता की जीत है, सुनिश्चित थी, जनता चुनाव लड़ी। गंग जब टिकट हुआ गंगे मैया का आशीर्वाद लेने आया था, आज फिर आशीर्वाद लिया है, पूजा अर्चना शुरू की है। अब अपनी विधानसभा में जाऊंगा, सबका धन्यवाद करूंगा और जो उनकी उम्मीद है, उनके सपने हैं, उनको साकार करूंगा। योजनाएं बड़ी साफ हैं, बड़ी स्ट्रेट है, बड़ी फॉरवर्ड है, काम करना है। सबसे पहले वहां पे सड़कों को ठीक करना है, जो गंदा पानी वहां पे बह रहा है उसको खत्म करना है, वहां पे बच्चों को अच्छा रोजगार, अच्छी शिक्षा की मुहैया करानी है। और गंगे मैया के पास आया हूँ, उनसे आशीर्वाद लिया है, अब सब ठीक होगा। बोल गंगे मैया की।
कांग्रेस की लहर थी, ये तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ई वी एम का कोई ना कोई चक्कर रहा है या कुछ लोगों को हम समझा नहीं पाए, शायद उसी के कारण रहा कि हमारी प्रदेश में सरकार नहीं बनी। बाकी हरिद्वार जिला कांग्रेस का मजबूत गढ़ है, हरिद्वार से हमारे पांच विधायक जीतकर विधानसभा पहुंचे हैं। रवि बहादुर का अब तो रवि बहादुर हमारा सहयोग करेगा, विधानसभा का सहयोग करेगा। अब विधानसभा ज्वालापुर की रूपरेखा बदलने वाली है और विधानसभा ज्वालापुर में बहुत बड़ा विकास होगा। घाट रहा हो, जो भी क्षेत्र हमारे हैं सभी का विकास होने की हमें पूरी उम्मीद है। युवा है, बढ़िया काम करेगा। प्राथमिकता पहले भी बता चुके हैं, रास्तों की, स्वास्थ्य का बुरा हाल है और हमारे यहाँ जो आने जाने का जो है ना वो सिस्टम नहीं बढ़िया नहीं है, उसके लिए प्राथमिकता हमारी रास्तों की हो गई, स्वास्थ्य की हो गई, जो भी कर सकते हैं वो, क्योंकि सरकार तो हमारी नहीं है, विधायक।
खबर नैनीताल से है, जहां पर होली का त्योहार एक प्रमुख त्योहार है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कई राज्यों में अलग अलग तरह से हर्षोल्लास के साथ होली मनाई जाती है। ऐसे ही होली के त्योहार को कुमाऊं होली के नाम से भी जाना जाता है। ये त्योहार कुमाऊं क्षेत्र के लोगों के लिए काफी महत्वपूर्ण है। इस होली का काफी ऐतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व है। पहाड़ी क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए ये होली काफी महत्वपूर्ण पर्व है।
सभी प्रकार की होलियां श्रृंगार रस से भरी हुई हैं, वीर रस से भरी भी हुई हैं। सभी बड़े उत्साह से महिलाएं यहाँ पर होली का प्रदर्शन अपना कर रही हैं। लोकल अल्मोड़ी के यहाँ पर बारह टीमों ने भाग लिया है। छह टीमें हमारी बाहर कुमाऊं स्तर से यहाँ पर आई हुई।
Uttrakhand में फूल संक्रांति फूलदेई पर्व उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। सोमवार को चैत की संक्रांति के मौके पर राज्य भर में ये पर्व मनाया जा रहा है। देहरी पूजन के लिए बच्चे घर घर पहुंच रहे हैं। चैत की संक्रांति पर Uttrakhand में इस पर्व को मनाया जाता है। इस दिन बच्चों द्वारा घरों की देहरी को फूलों से सजाया जाता है। घर की चौखट पर पूजन करते हुए फूलदेई छम्मादेई कहकर मंगल कामना की जाती है। इस पर्व पर आस पड़ोस के बच्चों की भूमिका अहम होती है। इन बच्चों को फुलारी कहा जाता है। दिन फुलारी टोकरी लेकर फूल चुनने जाते हैं और इसके बाद फूलदेई छम्मादेई देणी द्वारा भर भग भकारे गीत गाते हुए खूब जश्न मनाया जाता है। पूजा कर रंग बिरंगे फूल से सजाए जाते हैं और सुख संपन्नता का आशीर्वाद भी मांगा जाता है माता से। इस वर्ष Uttrakhand बोर्ड की परीक्षा अट्ठाईस मार्च से शुरू होगी। इनका समापन अठारह अप्रैल को होगा। परीक्षा दो पालियों में आयोजित की जा रही है। माध्यमिक शिक्षा निर्देशक सीमा जौनसारी ने बताया कि हाई स्कूल की परीक्षा पहली पाली में सुबह आठ से ग्यारह बजे के बीच होगी, जबकि इंटरमीडिएट के पेपर दोपहर को दूसरी पाली में दो से पांच बजे के बीच आयोजित किए जाएंगे। हालांकि पहाड़ी क्षेत्रों में गुलदार और भालू का भय होने के चलते शिक्षक संगठनों ने शाम की पाली में परीक्षा न कराने की मांग उठाई है, मगर इस पर अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया गया है। Uttrakhand विद्यालय शिक्षा परिषद ने इस बार हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षा के लिए एक हजार तीन सौ तैंतीस परीक्षा केंद्र बनाए हैं। नकल की दृष्टिकोण में इनमें से एक सौ इक्यानवे परीक्षा केंद्रों को संवेदनशील और अठारह को अति संवेदनशील केंद्रों के रूप में चिन्हित किया गया है। सी ओ रुड़की विवेक कुमार ने कलियर थाने का निरीक्षण किया। वहीं क्षेत्राधिकारी ने कलियर थाने का त्रैमासिक निरीक्षण कर सफाई व्यवस्था का जायजा भी लिया और दस्तावेजों को चेक कर उनसे रख रखाव के लिए उचित निर्देश भी दिए। मलखाना और थाना परिसर में खड़े वाहनों का भी जायजा लिया और कंप्यूटर कक्ष, सी सी टी एन एस, मालखाना, थाना परिसर में खड़े वाहनों का भी जायजा लिया।
रुड़की विधानसभा सीट से प्रदीप बत्रा ने जीत की हैट्रिक लगाने के बाद आज प्रकाश होटल में पत्रकारों से रूबरू होते हुए कहा कि उनका फोकस रुड़की शहर को विकास की ऊंचाइयों पर ले जाना है और इसी के आधार पर वो दिन रात कड़ी मेहनत कर सभी विकास कार्यों को प्राथमिकता देने का काम करेंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि पूरे Uttrakhand में मोदी और धामी के नाम पर चुनाव लड़ा गया, जिसे जनता ने स्वीकारा और फिर से एक बार फिर प्रचंड बहुमत देकर सेवा करने का मौका दिया।
का धन्यवाद करने के लिए प्रेस वार्ता करी गई। सभी ने चुनाव में पूरा साथ दिया और पूरा सहयोग करा और रुड़की जो है हम लोग प्रचंड बहुमत से जीते और तीसरी बार जनता ने मौका दिया, जनता के विश्वास पे खरा उतरेंगे, ऐसा लक्ष्य लेकर हम लोग चल रहे हैं और जो भी काम शेष रह गए उनको पूरा करेंगे। निश्चित रूप से राष्ट्रीय नेता धामी जी को मुख्यमंत्री बनाते हैं और वो हमारे प्रदेश का नेतृत्व करते हैं और अगर उनको जरूरत पड़ी तो मैं रुड़की की सीट उनके लिए छोड़ने के लिए तैयार हूँ। वो यहाँ से चुनाव लड़ें, उनको हम भारी मतों से यहाँ से विजयी बनाकर भेजेंगे। और मोदी नाम पर हमने चुनाव लड़ा और जनता ने मैंडेट दिया है। जो प्रचंड बहुमत Uttrakhand में आया है अड़तालीस सीटों का, ये धामी जी और मोदी जी के कार्यशैली पर, उनकी कार्यकुशलता के नाम पर आया है। तो धामी जी अगर Uttrakhand का नेतृत्व करेंगे तो उनको जनता चाहती है, प्यार करती है और उन जनता को उन्होंने काम किए हैं। तो मैं निश्चित रूप से ये विश्वास है कि धामी जी Uttrakhand का विकास करेंगे। और।
रुड़की के वरिष्ठ कांग्रेसी नेता सचिन गुप्ता ने पुष्कर सिंह धामी को खुली चेतावनी दी है। चेतावनी देते हुए कांग्रेस नेता सचिन गुप्ता ने बताया कि अगर वो रुड़की सीट खाली होने पर चुनाव लड़ते हैं तो उन्हें दस हजार से अधिक मतों से पराजित करेंगे। सचिन गुप्ता ने यह भी कहा कि कांग्रेस पार्टी के वो समर्पित कार्यकर्ता हैं, अगर पार्टी ने उन्हें फिर से मौका दिया तो वो पुष्कर सिंह धामी के सामने चुनाव जरूर लड़ेंगे। इसी के साथ उन्होंने भाजपा विधायक प्रदीप बत्रा पर पलटवार करते हुए ये बयान दिया है। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत फिर से सियासी मैदान में लौट आए हैं। दो दिन शांत बैठने के बाद पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत एक बार फिर तेवर के साथ दिखाई दे रहे हैं। चुनाव में मिली हार के बाद तमाम प्लेटफॉर्म पर उनको लेकर हो रही आलोचनाओं का उन्होंने करारा जवाब दिया है। अपने फेसबुक पेज पर हरीश ने लिखा है कि पराजय के बाद पराजित सेनापति को हमेशा आलोचनाएं सुननी पड़ती हैं। Uttrakhand की खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।